शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें यह मेरे सच भूलने की बड़े से हुआ है देल का अच्छा हुना दिमाग वाले फाइडा उठा ले तुने मेरी खातिर अपनी जबान बंद रखे लेकिन मैं चुप नहीं रहूँगी मैं दुनिया से चिला चिला कर कहूँगी कि मेरी खातिर रहूँगी कसा मैं तुम्हे मेरे सर की तुम्हे इस राज को राजी रहोगी मुसी वाहरी औरत वाहर क्या रूप पिखाया है तुने मेरे अमर के साथ इतना बड़ा धोका किया मेरे बेटे ने तुझे क्या समझा और तु क्या निकली सर क्या जुकाती है आखे मिला कर बास सुन डायन आप होश में तो है सॉर्य मेरे अमर को सजा दिलवाकर तु जितने चाहे मैडल जीत ले लेकिन इस सब्ला की बद्दू आ है तुझे कि भगवान करे तेरी गोज कभी न बरे तु अवलाद को तरस दे तब तुझे पता चलेगा पता चलेगा तुझे अवलाद का दर्द क्या होता है अवलाद का दर्द क्या होता है नमा मीशी मीशान निर्वान रूपम विभूम व्यापकम ब्रम्हवेदस्वरूपम मिजम निर्गुनम निर्विकलपम निरिहम चिदाकाश माकाश विभूम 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 कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो हुआ सकते हैं कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो मिस्टर अमर, मैं आपको बहुत बुरी ख़बर देने जा रहा हूं चाचा जी घंडा अंकल चाचा जी नहीं रहे पेटे मैं समझ सकता हूं कि जीश चाचा ने तुझे पाप से भी बढ़ कर प्यार दिया उस चाचा की मौत से तेरे दिल पर क्या कुसरी होगी समझ सकता हूं यलो इसे पढ़ो मेरी मौत को कतल ना संदे यह खुदकशी है प्रेंट यूमर के दर्द ने मेरा जीना हराम कर दिया था वैसे भी मैं बहुत कम दिनों का मैमान थी डॉक्टर ने छे महिने की मुद्द दे दी थी लेकिन मुझ में इतनी हमत नहीं थी कि मैं छे महिने तक इस दर्द को बरदाश्ट कर सकता इसलिए मैंने कुदकशी कर ली इस मौत से किसी का कोई तालुक नहीं और ना ही किसी को इसके इंजाम दिया जाए कि राम कुमार सक्सें सुरी बेटे एक फैमिली डॉक्टर होने के बावचुद भी मैं तुम्हारे चाचा जी को बचा नहीं सका तुम्हारे चाचा जी इतने कमजोर निकलेंगे इस बात का मुझे पता ही नहीं था माना कि उन्हें तकलिपे बहुत थी लेकिन मैंने उनसे कहा था कि ऑपरेशन के बाद वो ठीक भी हो सकते हैं इस्पेक्टर साहब अप लाश को पोस्टमार्टम के लिए ले जा सकते हैं अमर माँसे तुम सोई हूँ बुड़ापे में जिन आखोंने इस घर में इतना भायानक मंजर देखा हो उन आखों में नीन कहां से आएगी चल बटे खाना का ले नहीं माँसे मुझका भूप नहीं माँसी का मतलब जानता है माँसी यानि माँसी माँ की बात नहीं टाला करते अच्छा मतलब इस तरह गम में टूपे रहने से क्या होगा नहीं में अपनी खांदान का इतना बड़ा बिसनस है उसे तुझे ही आके बढ़ाना है तुझे हिम्मत रखनी होगी हाँ में हाँ साहब क्या है मैं ये दो टुकड़े लेलू अवे घोचू तुझे ये दो टुकड़े दिखाई परते हैं अरे ये बड़े काम की चीज है बड़े काम की इसके दाम लगते हैं डाम इसके दाम कितने पूरे पाँच रुपए पाँच रुपए इसके पैसे के लालच ने तुरे दिमाग के टायर को पंक्चर कर दिया है और अंदर जाकल की हवा निकाल दिये अरे मूरख क्या करेगा पैसा कमा की पैसा किसके काम आया है जो तेरे काम आएगा अरे अकबर बाद्शा खाली हाथ आया था खाली हाथ गया शिकंदर जैसा बाद्शा खाली हाथ दुनिया में आया था खाली हाथ गया तरून जैसा बड़ा बाद्शा खाली हाथ आया था खाली हाथ गया इसलिए कि जिन क्या खूब कहा है कि सारी उम्र कवादी कवाने में पैसा और बाद में यही साला पैसा बनगी अपने दुश्मान जैसा यह जब आता है तो साथ पर टेंचन भी लेकर आता है इंसान के सर के बाल निकल जाते है इंसान गंजा हो जाता है फिर याशी में पड़ जाता है, कोठे पर जाता है, शराब पीता है, तवाइफों के चक्कर में लग जाता है, उसके बाद उसको भीमानियां लग जाती है, और एडियां रगड़ के मर जाता है, और उसके मरने के बाद, उसी पैसे के लिए उसके घरवाले एक दूसरे का अरे मेरे बाप, तू ले जाये दोलो टुकडे, मुझे दाम नहीं चाहिए, मुझे दाम नहीं चाहिए पहले बूलना था ना यार, कामका मादारी तू नहीं बनना पड़ता था अन बहुत अच्छा, अन बहुत बढ़िया हो जूते के नीचे लगाना ठीक रहेगा जूता बहुत मजबूत रहेंगा, और बहुत सालों तो चलेंगा हो अन्सोर लगवाने गुआए, अन तुमारे जूते की दर हो अरे आधा काम मैने कर दिया, आधा तुम कर दो क्या? मतलब, जूते के जमीन मैने लाकर दिया, अब जूते का मकान तुम बना दो जमीन तुमा कान तो मैं बनाओगा, लेकिन पशे लगीगे, हो पसे? चूता बनाके देता ही, यढ मैं फिर से मदारी बन जाओं ₹ ? मेरे बाप, फिर से तो मदारी मत बन, महच उचे अन्मझाथाऊ मैं चुटे समझाता हो, इसे जाना दे चलो किसी के दिल में तु मेरी बात उतरी, इसको बता के मधारी बंदे में क्या नुखसान है, तब तक मैं जरा नजरों का राउंड मर के आता हूँ आरे मैं तेरा कुछाता हूँ हुआ रूमेट तरह लोग आचुके हैं रूमेट सबके लिए होटल बो करें रुएट रुएट कौन हो तुम कहांगुस रहा मुझे साहब से मिलना है तुम्हें और छोड़े सरकाश से मिलना है बहुत जरूरी काम है अंडर मीटिंग चलिए दो घंडे बाद आना दो घंडे बाद आप लोग ये बाद अच्छी तरह से जानते हैं कि हमारी कंपणी खेतान इंडिया लिमिटेड हर किसम का फैन मगाती है और उसकी खास बात यह है कि हम उसकी अच्छी कॉलिटी के साथ साथ उसकी प्राइज भी इतनी बनाथ है यहीं वज़ा है कि आज इंडिया में हमारी सेल इतनी जवर्दत है आज की मीटिंग रखने का खाओ मकस्द यह है कि हमें अपनी को इसी तरह बरकरार अकुलिटी के इसी तरह बकरार रखना कि हम सिरफ इंडिया में ही Sacramento में भी हर कंपणी के साथ कंपीट कर सके। जाएटिए करें जाएटिशन वाइट वाइट दे ऑफ़ रख रहित बेटे अरे कहा हो तुम केंसे हो कौन बेटे केंसे हो कौन है यह जाता हुं बेटा की इसे क्यों कह रहा है तुम शहाद अपनी दुनियाला को अपने माजी के बारे में नहीं बताना चाहते हैं मत बताओ लेकिन एक बार चलकर सीमा को देख लो कौन सीमा? तुम सीमा को नहीं जानते है यो लड़की तुम्हे दिल और जान से प्यार करती है जो तुम्हें सिर्फ एक नज़र देखनी के लिए जिदा है अगर इस बाप का अर्मान है कि वह अपनी बेटी को सिर्फ जिन्ता देखे एक बार उसे चलकर देख लो शायद जीजाए शायद डिएड़ साल से बंद उसकी जबान फिर से बोल पड़े तुम्हारी आगया हाँ जोड़ता हूँ मैं तुम्हारी पढ़ता हूँ देखिया आपको कोई गलत वही है मेरा नाम रोहित नहीं अमर है मैं इस कंपणी का मालिक हूँ और ना मैं आपको जानता हूँ और ना यही मैंने किसी लगी से कभी इश्क किया वीपक यह सर् एक काम करेंगी बेटी के इलाज के लिए कुछ ओके कमान फ्रेंट्स तुम्हें देखकर इसे लगा कि जैसे रूही जिन्दा है और शायद तुम्हें देखकर मेरी बेटी जी जाए मापका ना बेटा तुम्हारे समय बहुत बरबात किया मालिक तुमको और दोलन दे और तरग्य करो बेटा सुनिया कौन से अस्पिताल में है आपकी बेटी बेटी ए बेटी कुछ तो बोल इदे तुसे मिले कौन आया ए रोही थाय बेटी रोही थाय रोही थाय रोही थाय कि इसे जी भार के रोही ने दीजिए इस सदमे का इससे अच्छा कोई लाज नहीं है कि सिमा, सिमा बेटी बेटी, डक्र साम येस मारे खुशी के बेहोश हो गई है थोड़ी दर में से होश आ जाएगा तब तक आप लोग जरब होया शोर नर्स आप पिटे मैं तुमारी परिशानी समझता हूँ मैं हैरान इसलिए हूँ कि आपने मुझे रोहित कहके पुकारा आपकी बेटी ने भी मुझे रोहित कहके पुकारा यह सब क्या चकर है मैं समझाता हूँ यह दुख इस लॉकेट में मेरी तस्वीर कैसे है यह तुमारी तस्वीर नहीं है यह रोहित की तस्वीर है बड़ा नियक और शरीफ लड़का थरवेद सीमा और रोहित बड़ प्यार करते थी दूसरे को लेकिन खिस्वीर को कुछ और ही मुझूर था तक्दीने मेरे बेटी की भाग में लाज जुड़ा और हाथों की मेंदी तु लिग दी थी लेकिन सुहागर उना नहीं लिखा था रोहित शादी के लिए अपने माबाप को लाने गया है वो तह नहीं आया है इसके मौट की खबर आगी साइड वेरी साइड रिलक्स रिलक्स मिस्टर जगबहन आपकी बीटी को हूश आगया है अगर आप चाहें तो से मिल सकते हैं जी लिए अगराई लिए लुए लिए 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 रोज रोज तुम मैं शोड कर कहाँ छेली गये थे बादा बादा है लोग वादे करते है कि तू की तू मिरा दिल हमेशा यह कहता था में तुम्हारा इंतहान ले रिए था मैं देखना चाहा था कि तुम मेरे वागर जीजब होगी या मुझे खुबसरा सपना समझकर भोल जूगी मगर तुम अपंछे इम्ताइन में फस़वा होगा और समय तुम्हारे साथ वे पेशा हुआए पहले की तरह पहले भील्कुल उसी तरह तुम्हें यादए हमारी घर के साबनी तुम्हारा एजसीargा करता था और कैसे तुम मुझे रोज चीरा करते थे कर दो कर दो तु जहाँ जहाँ चलेगी मेरा साया साथ होगा रोहित रोहित माई फुट आपने हमारे नाम को अपने पैरों के निचे कुचल दिया इस बात का हमें अफसोस नहीं है जनी डर है तो इस बात का कहीं आपके पैरों में मोच तो नहीं आ गई पाकिज़ा मिस्टर बेशरम आप रोज मेरे पीछे बढ़े रहते हों आखिर आप मुझे बता सकते हैं कि ये बत्तमीजी और बेशरमी का सिल्शात कम चाके खतम होगा अजी कल से आलन जलन छोड़ देंगे बेरी कोच दूर दूर तक नजर नहीं आएंगे आपको बस एक चुम्मा दे दीजे शाट आप अज आप चुम्मा देंगे मैं कल वापस लोटा दूँगा देखिए मैं बड़ा खांदानी हूँ हूँ हम लोग कोई पी चिस किसी से एक बार लेते उसको बड़ी मानदारी से लोटा देते हैं हमज़े आप ऐसी बाते को तो मैं बहुत जल्दी और अच्छी तर उसे समझती हूं लेकिन एक चुटी सी प्राप्लम है क्या वो क्या है कि मैं उदार में विश्वास नहीं रखती है यह जो लेन देन का मामला होता है ना वो मैं हमज़े नगत में करती हूँ नगत बड़ी अच्छी चीज होती है कहां से शुरू करेंगी आप यहां से कहीं से भी चलेगा क्या बात कर रही आप सची तो के अरो यह है तो नगत जरूर मकर सिक्का जरा खोटा है लगता आपका चुम्मा देने का इरादा नहीं है चलिए मैं ही खुद ले लेता हूँ क्या चाहिए बाबा चुम्मा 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 एक चुम्मा तुम मुझको उथार दै दे एक चुमात मुझको उठार दैते और बदले में यूपी पिहार लेले मेरी छम्या, मेरी छम्या तुहां में जवाब दैते और बदले में दिल्ली पंजाब लेले और बदले में दिल्ली पंजाब लेले पहले अदाओं की बिजली की राए मैं पास आओं तो नखरे दिखाए पहले अदाओं की बिजली की राए मैं पास आओं तो नखरे दिखाए नक्रे दिखाए इन होटों के दो चार चाम देए दे अर पदले में बंगाला साम लेए ले समझे कि तुछो न दिल का इशारा जाएगा फिर का आशिक तुमारा आशिक तुछो न दिल का इशारा जाएगा फिर का आशिक तुमारा आशिक तुमारा मेरे हाथों में तू अपना हाथ डई दे और पदले में पंपय कुछ रात लई ले और पदले में पंपय कुछ रात लई ले अच्छो और आशिक तुमारा अच्छिन टीए हम्हें ज़ाएगा था अच्छो हमें पर इस अच्छो फ्क पन्त लुड़ में व्ज़क तुमार के अच्छो फ्क तुमार में दूआ था है शिकार उसने किया दिल को तार-तार किया वुरा किया अन्वार जो किसी लड़की से प्यार किया जिएंगे बाल है कि यहेंगे सास्साथ मर्ने की कसमें खाई थी यही समझ कर तो अनवर ने इत्बार किया शुक्रिया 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 अमा रोईत्मियां इन खेलने खाने के दिनों में यह आंसों की धारा क्यों क्या पता हूं अन्वर मैं भी तेरी तरह इश्ग में पढ़ गया हुरे माशाला माशाला लेकिन मेरे इश्ग के दुकान थे मदद के बगर आगे नहीं बढ़ सकती अन्वर मैंने सुनाए कि लड़कियों पर लव लेटर का बहुत भारी असर होता है खासतों पर जब वो उर्दू में लिखा हूं मैं कुछ समझा नहीं रोईत्मियां उर्दू के मिठास लड़कियों के दिलों को चीर देती है अन्वर शुक्रिया शुक्रिया अन्वर तुझे मालू तेरा खैलात कुर्बान होने के लिए C.I. की बोतल अपना मुझ फारे वैठी रेती है शुक्रिया शुक्रिया अन्वर खैलात तेरे खा तेरा उठाकलम उठाता हूं लिख लिखता हूं जादी यह आप क्या कर रहे हैं गड़ी साफ कर रहा हूं यह गाडी लोहे की बनी हुई है कोई कागस्ता ह legal कृहboys मौंग की नही चाहब इसको आईस्ता हसाफ कर रहा हूं मालूम है मुझे कि लोहे की काड़ी है। हाथ ना सोर्से घाष थyear तो इसका print नहीं निखल जाएगा और तु गैरज वालों को नहीं जानती है पेंट का नाम ने तो रिजन भाड से कोल देते हैं कसम से अगर कभी चंजुसी का कॉमपटिशन हुआ न तो आपको गोल मेंडल मिले या गोल मेंडल तो मेरी चंजुसी से घर में गोल मेंडल आयागा न कुछ जाया तो नहीं चल दादी मेरे बाल नूचेगी मेरे बार बार रहा है। बेटी होगी? अंदर है एक बात बोले सक्ची? बहुत कमाल की चीज़ है फिगरवा देखा है? फिगरवा समझते हो कि नहीं? कमाल का फिगरवा है उसको जब भी देखते हैं तो ऐसा लगता है कि इसको उठा कि हिया से ले जाए और गाओं में ले जाकर जाने में उसके साथ प्याहर अचा है अरे हम? अरे तुम उसके बाप के बराबर हो तुम क्या करोगे? वो हमारा डिपार्टमेंट है यह क्या बहुतना टेम कर रहे हो? अरे यह मामूली दूदवाला होकर अतनी लंबी जबान अरे तुम हमारे साव ने जब इतना ओपन होई गयो तो हम भी टोटल ओपन हो जाते हैं नहीं? अरे हम दूदवाला नहीं हूँ भाई यह देखो अम उस लड़की का आसिक हूँ अरे बहुत दिनों से सस्री को पुटाने की कोसिस कर रहे हैं साली हाथ ही नहीं आरे सुचा आज जाके इसको चिठी दे दे गाव खेड़के आदमियों हमारे इतना काम से करी दो उसको चिठी पहुचा तो यार बांचायत हैं और देख हम किसको कहा पभ़शात हैं जाड़ी यह तुमको ड़ड़ी जाड़ी के को बोल रही है यह हमरी बिटिया है क्या पात कर रहा है तुमोंरी बिटिया है तु पहले बोलना चीए न इतनी दिर से से बतिया कह रहे हो और बता माती ऑटिया उयाद रफन घर में कॉन बिटिया है, कून अलोकर । इस भूम कों है। olor neces manual «car that e, e hashtag» काती क्यों हो का गुज्स्य की, और रिक Shark छोड़ूंगी नहीं जुद तो खाम खान हराज हो रही है जद्रिए मैंने भी हरात तर्य तो छुदि क्यों है क्या वो? मैं समझा था, दुनिया में मही 420 हूं ये लुच्चा तो 840 निकला ये है तू क्या मेरे को कुट्डी का पिला समझता है? जो इस तरह से बुलाता है? कैसी बात करते है सर? मैं तो आपको खुशकबरी सुलाने आया था आपके तो दिन बतल के सर? जा बात करता है? ये लड़कियों के तस्विरे देखना बंग कर दीजे आज आपके जीवन में संसार की सबसे सुन्दर अस्त्री आने वाली है और इतना ही नहीं, वो आपके कुछ चीज भी देखे जाएगी तुझे कैसे महलूप? मैंने सपना देखा है अरे बेवकोफ, सपने भी कभी सच होते हैं क्या? मेरे होते हैं मेरे होते हैं आप क्यांप में किसी से भी पूछ लीजे मैंने जिसके बार में जो सपना देखा वो हुआ है एक बात बता, वो लड़की मेरे को क्या देखर जाएगी? यह मैंने बता सकता देखे अगर तुने नहीं बताया ना तो मैं तेरी को रस्टिकेट कर दूँगा आप ऐसा नहीं कर सकते क्या हूँ? क्योंकि मेरे इस अपना था चुने वाला है और फिर यह तस्वीरों वाली बात कबेर? कबेर? बॉर्णिक सार यह आज आपके जीवन में संसार की सबसे सुन्द रस्त्री आने वाली और इतना ही नहीं वह आपके कुछ चीज भी देखे जाएगी क्या मैं अंदर आ सकती हूँ? यस यस आए आए आलो सर शर्मा को कई दिन उसी देख रही हूँ मुझे? आप कितने अच्छे हैं कितने शरीफ हैं मैं आपको बहुत एड्मायर करती हूँ एक आप है और एक सर मुझे बहुत शरम आ रही है बताने में मैं आपको क्या बताओं आपस इस खत को पढ़िए जान इस खत को पढ़ का नारास मत होना क्योंकि इस खत में अलफादों की जगह अपने दिल के छोड़े चोड़े टुकड़े विखेर कर आपके खिदमत में पेश किये मैंने जान मेरा यकीन करो जब से तुम्हें देखा है ना दिल को चैन है ना करार मेरे देखने से तुम्हें घुसा भी आता होगा हाँ लेकिन नारास मत होना जान यह मेरा प्यार है सिर्फ प्यार है जान मेरी महबत को मेरा नजराना समझ कर कबूल कर लो शुक्रिया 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 पढ़ लिया आपने सर हाँ पढ़ लिया मैंने पढ़ लिया सर मुझे इसका जवाब अभी और इसी वक्त चाहिए और इसी वक्त हाँ लेता हूं लेक काम में देरी किसलिये हुँँ यह तुम्हारा ख़्थ और ये हैं मेरा जवाब वहां बड़े बत्तमीज किसम के आदमें आप मैंने आपके एक स्टुटूटन के बत्तमीजी का जवाब मांगा और उसके बदले में आप उची यह लिख कर देदें को मुझे शादी करने है बड़े घडिया किसम के आदमें आप नहीं मैं मैं आप आप गड़ में क्या बेज़ा। स्टुपिड। खड़क सेंग यह सब क्या है। वहीं सर जो आप देख रहे है। अगर आप भी मेरी जगह पर होते हैं और यह आप से जवाब मांगती तो आप भी यही जवाब देते जो मैंने दिया है। सर। मुझे घरत फहिमी हो गए थी। यह क्या यूयूय लगा रखा है। आप रोहित तो यह ने बिलाते जिसने मुझे ख़त लिखा है। रोहित बात सारी समझ में आ गई सर। यह हरकत रोहित की है। उसने अपनी जान बचाने के लिए मुझे कहा कि एक खुबसूरत लड़की आएगी जो तुम्हे कुछ दे कर जाएगी मुझे क्या मालूम था कि वो उसी की चिटी दे कर जाएगी। इस पराउट सर। रोहित को बलाईए सर। सर। आपने मुझे बलाया सर। रोहित क्या ये सच है कि तुमने इनके घर जाकर ये खात इनको दिया था एक मिनिट उधारवला चुम्ह है ना प्यार से देदो वरना सब गड़बर हो जाएगी है शुट आप सर ये कौन है मैंनको नहीं जानता और ये खात मैंनको नहीं लिखा और अगर आपको मेरे करेक्टर के बारे में जानना है तो आप खालक सिंग्टी से पूछिए ये मुझे तब से जानते हैं जब मैं चड़ी में घूमदा था अरे चड़ी में घूमने का ख़त लिखने का क्या तालुक है तालुक है सर। जो बार बार इल्दाम पर इल्दाम लगा जानी है सर आप इसकस को ठीक से पढ़िए क्या इसकस की हैंड़ाइटिंग मुस्ते मिलती है क्या मैंने कभी इस इस इशारी किया अपर नहीं ये तो अन्वर की है तो आप अनुर को बलाएए सर शुक्रिया शुक्रिया बस आप सीधे हो जाएए हजूर और ये बताएए कि ये खत इन महतरमा को आपने लिखा था सर मैंने इनको नहीं लिखा था को? बल्क इनकी बेपना चाहत की गहराईयों को मद्दे नजर रखते हुए ये खत मैंने इनकी नजर किया था कोई बड़ बड़ कि इन अंदर बता दूँआ कि तेरे साथ बस में क्या हुआ था अनवर तु डर मत तु सर को सब सच सच बता दे कि ये खत किसने लिखा था मैंने लिखा था सर सर ये बिलकुल छूट बोल रहा है सर आप चुप रहे हैं आप मेरे दोस को ड़राने की कोशिश कर रही है अनवर ये खतिन की घंचा था मैंने पहुंचाया था सर सर नहीं पहंका Two अनवर तुम उपर से इतने शरीफ और अंदर से इतने बदमास हो इसी सिजा मिलेगी चुकरियो कि अगरियो कि अगर मेरे भाई कैसा है रहे तू मैं तुझे कभी माप नहीं करूँगा अगर तेरे दिल में मेरे लिए थोड़ी से भी इसतर तो किसी को मत बताना कि मेरे साथ बस में क्या हुआ था कि बात करता है तू अन्वर आज तक मैंने कभी किसी से बताया कि तेरे साथ हीटर में क्या हुआ था तू भाग अन्वर तू भाग और तू देख मैं तेरा बदला लेने के लिए क्या करता हूँ क्या करता हूँ क्या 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 तुम यह तो बताओ कि तुम हो कौन क्या यंगल में जा रही थी साफ मारे पीछे पड़ गया मारी जान बचाने के लिए मैं तुमारे टेंट में कुछे अच्छा मैं चलती हूँ ठेरो ठेरो आज की रात तुम यहीं पर रुख जाओ बाहर तो बहुत बड़े बड़े साफ है नहीं तेरे को डस लेंगे तुमारी बात मैं एक पॉइंट लेकिन तुमेरे मेरे पर इतना प्रेशर डाल रहे हूँ तो मैं इधर रुखने के लिए तयार हूँ पन मारे में भी एक पॉल्टी क्या पॉल्टे मेरे को रात को गरबा खेल कर सोने की आदत है तुमे मेरे साथ गरबा खेलोगे खेलेंगे खेलेंगे लुग हड़ागी में अरिया दे अजिप जाजो जानवाड़ागी जा जाजो ऐसे नहीं ग Eigड़ागी रुद्धा जाजोups अजिए में पर खोड़ागी अपने अपने आखसका भी अजो अपने ने खिजसकते आपड़ागी भाजर! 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 लुटने क्या हो रहा हूँ? चल वाज़ देखने से, बचारे कोहेरे, भाजर! भाजर, इलुट लिए यह, यह, यह जूट बोलाईए! स्थमुसर नहीं, आप इसर्देखकर बात बताये यह क्या बोलाईए! अगर यहां यह एक कसाई है तो आपके इतने सारे भाई हैं आपको इसाफ दिला करेंगे अगो प्लीस को ब्लाकर रहेंगे। प्लीस ? अरे इस्पेकटर सार मेरी बात को सुनिया, मेरे कुछ से क्या। अरे बे हुकूब खरक जिंग कुछ कीए वगर ही हवालात में आ गया। इस नरत क्या है ? तब मेरे को एक बात पूछ हूँ ? क्या पूछना है ? तमेरे लोग मेरे को इधर काई को लेके आये हैं हामोश इधर ज्यादा बात नहीं करने का तुम्हारा बलतकार हुआ है अभी तुम्हारा मेडिकल चेक अप होगा चेक अप तमेरे से दूसरी बात पुछू तमेरा हाट स्ट्रॉंग है ना क्यों? अगर प्लतकार करने की ताइम जर्थ सरमने आता आता ही रोकन को त त ला काप्डड़े metre Playowe पाबा आती है मेरे को मेरे लोग परता है क्यों? तव मेरे लोग मेरा सिर्फ उर उरूपर उर तरते चेक अप्ड़रा लू कट्स अगर जक्तर हम तुम्हारा चेक अप नहीं करेंगे, तुह हलकत मुठर खाड़ सिंग को सजा कई से दिलाएंगे चला काडा काडा मैं हाँ चोड़के तम्हेर से बिंती करती हूँ तुम्लग सब अच्छे घर के लड़कियो मेरा चकप करके अपनी जिंदेगी खराब मत करो, मैं हाँ चोड़ती हूँ बाबा सर्माती है, सर्माती है, चला हाँ पाइख पक्राइख हे दिरे, डॉक्तर न फंकरा, न रतन जक्रा, जक्रा के मेरे को गीरा दिया मेरा के मेरा चका पेख चाना तिया अच्छे के मेरा तिया training एख यह को गीरा उन सर्माती ङक्राब मत करो, मैं हाँ जक्राब ह ! खुदका साथ प्यानात किया और बाकी को जिन दालाश किया है जिरे, जिरे चास हाई हाई वालियाँ वाले, प्योग आलो हाँ थोड़ा खुल के जिरे, जिरे, जिरे display मेरे दोस्त लोग है आपकी पारे में रिसेर्च कर रहे है जला पलीस बताएगी आप में एक्जेक खुबिया क्या है बताओ यह ले मैंने आपके हापकी खुबिया नहीं पुची थी मैंकेत यू हट जाओ I said just get out Hey लड़की को छुणा तो दूर की बात है पहले इस बॉल को तो शुकर बताओ जो तुम्हारा अपना है चल रो क्या है बिल खाय का बिल हमें तो कुछ खाया भी नहीं जो खाया नहीं है उसका बिल नहीं है जो खाने वाला है उसका बिल है पढ़़ब एक तार्फ, एक आख, एक पाव की नली, एक रीट की हड़ी, निकलता जा, एक फसली की हड़ी, चल, चल, एक मेजा, और भी है, एक अत्री, बिल दे रहे इसका, आथ तुने लगाया ना, बिल भी तु ही चुकाएगा, ए ला बहल दे, तुझे बहल की पढ़ी है मेरी हाथ की वह भागवान, पहले बाल तो लेने, फिर तुझे भी चुड़ा लेंगे, तर में जाकर लड़ना, बाल ची है ना, यह ले, जूट गया हुए अजू भी ना, पाल वाल थैंगा ले दुझे ले, तु है, जूझे खेंगा लुझे ए जॉबाएजा ए ले, बाल तु है जुआ जूँए हुआ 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 है हुआ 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 हु जरो! कुई ल와, मा, वी मा कुई ल와, मा मजलें करदाब। जान Thailand कर आख अब एक जब रही है कि एक जुक्रिव पखरियों कि तरण मैं क्या कर रही हो पफ्रों लल्कियों को इस तरह कर करने का कोई हक नहीं है और स्विंग करने का बहुत शॉक है ना तो घर के सामने खटा बना उसमें कुछ जाया करो वह कंजूस का है कौन तुमारा बाप उसको बोलो कि उसके क्लब के पैसे बच जाएंगे यह तो अच्छा वागे मैं तुम्हें छेड़ने के लिए चला आया वरना पता नहीं क्या होता रोहित मुझे अफसोस है कि मैंने तुम्हें गलत समझा अरे इस तरह खड़े-खड़े अपने अफसोस को जाहिर मत करो ना बैटके चाय पीते पेते सारी बोनो आओ ना चेर्ज यह नजीव से नसीव तक राने की शुरुआज जो होती है न वो चाय से होती है जब कोई लड़का किसी लखकी को देखने के लिए जाता है तो लड़की बढ़ी शर्मा कर हाथों में ट्रे लेकर आती है और कहती है कि चाय लेंगे आप तोंच धिंक दिर यागा तिस इनक ह बता रहा है यहां रहे है चल इसकी हिरो बेरी निपाल पे है चल रहे है होड़ बात खुसरा थे चाय पीए कुछ गुछok मात खाने का दो आर देगा भी के अंदयर मिली चाहिए चाहिए भकवास करता है पीमा मैं लो जानता तक नहीं बहुत करिये मत मैं आपके पैरों को हाद लगा रहा हूँ ये बड़ा चीटल है इसने कादल आपके सामने जूड़ी मोडी मारगाने का दोजार दूँगा अब सिल पांसो में चलगा रहा है तो उसकाई चाहिए पैसे दिये थे सीमा मुझे तुमसे यह उम्मी थी सीमा कुटे कमीने अब अब अच्छी लग रहा है तो रवी कुटे कमीने सुनिये मैं चाहिपी लूँ चल तरी मागी आपकर दिगल उस लड़के से हमारी जान पहचान भी नहीं थी लेकिन उस मुएके सारी हीरो करी निकाल दी ओए वालिया वाले पांच वरपे गए तो कोई गम नहीं लेकिन यह तो देख कैसे अमने लड़की को लड़के से अलाग कर दिया देख चुमा तुमसे उठार ले ले मादा क्यूबे अंधे यह बोट दिखाई नहीं देता एक चुमा तुमसे उठार ले ले चल हवाने ले कमाल करते हो तुम भी सारी गलसा मिया दूर हो गई प्यार हो गया अब मुझसे दूर भाग देगा मतलब जो समझ ले हायो रभा इतना लखावाली जहां चली गई और तेने तो कोई फरकी नहीं पेंदा यह चंगे कल नहीं है हाँ जाना शानी मत बन आठ सामने से तो क्या मैं पीचे पीचे नहीं आ सकते है पीचे लिडु आसे नहीं हा honest पॉष हाँ कए इन से अग पार्द़ मुझे दिल का रोग लगा के तन मन के तार हिला के तु लखा वाली जान ले गया मुझे अपने गले लगा के सोई अभान जगा के तु लखा वाली जान ले गया बनका हा वाली जान ले गया कर दो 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 कर समझाके, मेरे सपने में दल आके, जाने या क्या समझाके, कुलाखावाली जानने गया, कुलाखावाली जानने गया देद दाके, मेरे गया, कुलाखावाली जानने खावाली जानने गया आप चरपा की तरसाथे तो प्यार जटाथे तुलखा वाली जान ले गया मुझे दिल का रोग लाखे तनौन की धार हिलाखे दिल का रोग लाखे तनौन की धार हिलाखे तुलखा वाली जान ले गया मुझे अपने गले लाखे सोई अरभान जलाखे तुलखा वाली जान ले गया तुलखा वाली जान ले गया तुलखा वाली जान ले गया यह क्या वगार मज्जे से आसु भारी है नाटक इदर आख इदर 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 हट मेरे सामने से तो कर मैं तेरे बीच बीच नहीं आ सकता क्या जल जा जल जा आरे जाना तेरी है तुलखा मुझे तुम तो अप्सवेगर आशिय को सबढ़ें के मैं मैं पूम। जूकरें मैं शूilleurs्मॉत्यॽद्यूस्ट, लिनुप। पत्वूज शुक्रिया शुक्रिया हु besteht को यहीजुड तो लो डूकोब। कि यह लगी लेखिए आपने तो मिठाई खिलाई नहीं खिलाने वाली की नियत देखनी चाहिए उसका हाथ नहीं देखना चाहिए नियत थी ना तो मिठाई की कहा जरूबत चैचा जान ऐसी मिठाई मैं आपको खिलाओं अगाता मुझे डाइबेटीज है अंकल, मैं अपने मऻमी दैडी को ले आता हूँ और उनके आते ए मंगनी अरे कमाल का नी तो मंगनी भी खर्चा कर रहूँ तहीं ने मंगनी को मारो खोली आते महीने की पंद्रा तारी को मंगनी की पैसे में शाधी कड डालते है रोसे सबस्क्राइब सकते हुए। वह आ रखिये, देर भूए भाट ना कि रहे हैं। तुन चाहिए। थे तक तयार नहीं है। बारात किने का वक्त हो रहा है। युक्त जिवाए। अजी बोला हूँ आपको एक बहुत बुली खवर देनी है जिस पस से बारात आ रही थी उसका एक्सिरेंट हो गया है यह? बसका एक्सिरेंट हो गया? और जितने भी बाराती थी उसके सब मारे गए बाराती बारे गए? क्या? और डॉक्टर को बचा नहीं सके? रोहित, लेकिन तुम तुम तो वो ख़बर? अरे पगली वो ख़बर जूटी थी यह देखो मैं बलकुल अच्छा हूँ, सई सलामत हूँ, जिन्दा हूँ और तुमारे सामने खड़ा हूँ यह देखो, यह वही हाथ है यह वही हाथ है जो तुम्हारे थपड को रोक लिया करते थे यह वही आख है जो तुम्हे देख के मिच लिया करता था यह वही होट है जो तुम्हे देख कर सिठी पे जाया करते थे तुम आराम करो, तुम आराम करो, मैं फिर तुम्हे देखने आउँगा तुम्हारा में आउंगा मिस्टर अमर, सीमा को ठीक करने के लिए सा कौन सा इलाज है जो हमने नहीं किया लेकिन तुम्हारी एक नजर ने जो काम किया है उसके आगे हम बेवस हो गए तैंकिर रोक्ताया अब तो सीमा का एक ही इलाज है मिस्टर अमर, बड़ी महर्बानियों की इस गरीब बाप पर अगर आप सीमा की जिन्दगी में रोहिद बन कर आए और यह का कह रहे हैं मैं आपके वक्त कीमत को जानता हूं मिस्टर अमर, लेकिन एक मासुम की जान से ज्यादा कीमती कोई चीज नहीं होती है और जब उसे असलियत का पता चलेगा तो उस मासुम की जान का क्या होगा जानते हैं आप उसकी जान जा सकती है यह नहीं नहीं बड़ा आने से पहले ही मैं उसे समझा दूगा कि तुम ने जो भी किया उसे एक नहीं जिन्दगी देने के लिए किया तब तक उसमें यह दर्स सेने की ताकत भी आ जाएगी और इस लाइक दो जाएगी तो तब तक मैंसे यह भी बता दूगा कि उसकरोहित तो बिस दूगी होनी रहा ना यह वह सब कुछ नहीं माई इस तरह किसी की ज़बात के साथ नहीं खेल सकता यह ना ममकिन है यह तुम्हें दे रहा हूं मैं एक बाप होकर अपनी डेटी को धोका दे रहा हूं क्या करना मजबूर क्यू है क्याकर आप 5 मेह दो कहा होकर आगे हाई जोड़ा हूं मैं दावन पहला तो नेनी बेटी की जन्देगी पकिरे जोली ही टलता हूं मिर्याद यह किया कर रहा तो रह अप हर रिख कि कि यह गाड़ी की रोगी तुम्हें तुम्ही आतनी हम यह अक्सर मिला करते थे क्या दूड़ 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 रही हूँ जिसपर हमारे नाम लिखे से कहां गया मिल गया रोहित धर दूड़ दूड़ दूपी तुम्ही आतनी हम्हां दूड़ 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 दूष दूपे छू़ई गया अ कियाँ भाल अ किया अ drive तू़ है वी दूड़ दू़ए छिल घुम्हां हा उूड़ ड़ किया बधंए अजय को है कि अजय को जब मेर को मौलूम पड़ा ना तुझ जिन्दा है मैं बहुत खोश हो गए लेकिन जब मैंने सुना कि तुमर गया है आरे मैं रोज रोज सोच रोज के रोती थी कितना हल कर था रे तू कितना रुलाएं मेरे को याद है तू लड़की बन कर आया था एक दित हार्फिकल में हाँ कंग्राइटिलेशन सीमा तेरे को तेरा चालूम मिल गया आज शाम को हम लो एक पाटी रख रहे है मैं आएगी ना हाँ मैं आएगी आई सकता मैं आएगी गाइकवाज हाई हाई बग मैं आगई ना हाई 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 सरा बापी चना थू रखो इदर तुम जाओ थरहावा खा किया हो भाई साब आप चलेगे तुरा घर की बाद मेरा भीवाला खसका होगे इतना बड़ा बड़ा पैक मेना की देरों क्या ने लागों को लोग मांग रहे हैं तो मैं क्या करूं मैं तो क्या बार उठा देड़ दो यह ए यह लिस्की जिसके ज्यादा रルク की उसके इ सी कि जिसके ज्यादा पीने से हाह ट dirty हो जाता है marks इसको जाता है कि निक जाते है उत्यं और भूभब हो जाते है डिनày हैfed है मौफ कीशेए रे और कर दोद más बटे घृतjut अछिस को रहतो किना? रहतोड़ी छला भी केला मुझे समया तो मतला हुई जयू यहा एचाम आण सबस्कार करोगे सबस्कार चेरन काल करो चैर सिरा की अदनासिए? पर बंकर्णा प्रहत है भी चोल्ट होगा, ज्पोच अषिया तरहत ला. जो जो मजए रेखे लग एक रिज करो से एक राज प्रिजंग हो अजी हो आज पाज पाजी पुर्ट पोर ऑड़ थे इसायी अपका पाइलक है मेर पाँ छबंगा पाज द की जशीशाया हो वे वे रित्वा से फे करें ङुछ सेया है काईसा अरे तू शुज में से और कैसे मिजाद है आपके कैस रोएक यहार मैं तुमको उस जमाने से जानता हूँ जब तुम चट्वी पहन के गुमा करते बच्पन से जानते जरा सुधार के बुलिए इस बात तो लेकिन एक बात समझ में नहीं आती है उस दिन तुमारा मेरे going check-up हुआ तो उसमें क्या हुआ था जानता अ मैं तो कहड़ा हूं सर जानता काफी देर से खड़े हैं जरी ता घूम किया और जह जर है आशनते बात रहे थे जिए एशनते पाशर जोनते तो प्रशेर है तो जहां सर फ़ाए इस खुशी के मौके पर मैं अपने दोस्त रोहित के खिदमत में चंद अशार पेश करने जा रहा हूं आप सब की तबज्ज़ चाहूंगा एक मेरी बात तो सुनो दिन तुमारा मेडिकल चेक अप हुआ था तुमारा ही बात का जवाब सिर्फ मी दे सकती है देखो भई, मेडिकल चeck up हुआ था रोहित का, लेकिन बेहोस मी हो गए थी इसका मेडिकल चeck up होने से तुम्हारा बेहोस होने का क्या वास्ता है? वह में बदाएगी है कि ना है? मेडिकल चeck up बेहोस मिसिस काने वाइगाई होगी आप तो अर्सकिया है वो देख-देख हमें जीते हैं वो देख-देख हमे जीते हैं हम देख-देख उन्हें पीते हैं ये मेरी इजार का नाणा नहीन है दोस्तों मेरे फट़े जूतों के फीते हैं इजात sweetheart जोहिट करे लग करेंदा कि अंगु करेंदा कckt कि और से गल करेंदा कि लिए को अरी कर दो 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 अगर न मिलती दिल जीवा बोलो अब कैसे मिलते सोचो ना जरा ये सोचो ना बोलो ना सनम तुछ बोलो ना आखे ना मिलती तो फिर ये दिल कैसे मिलते अगर न मिलते दिल तो बोलो हम कैसे मिलते कर दो कर दो कर दो हुआ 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 है आते जाते रहे हमेशा ही तकर और के मौसब बड़े दिनों की बाद मगर आए है प्यार के मौसब चले जा रहे थे हम दोनों अजने आर बचाते एक दुझे की जान बन गए मिलते और मिलाते आज विला इतगार जो होता तो हम पर जाते उमर जाते तो दिल की बाते कैसे बदलाते सोचो ला जरा ये सोचो ला बलो ला समन कुछ बलो ला आखी नामी जीतों की दिल कैसे मिलते कि आखी ये ये तो हम पर जो हम थे से मिलते लुछा झाल सच बोलू तो मिलके तुमसे इसी बात का गम है तेरे प्यार के लिए ये सारी उम्र पहत ही कम है लब्जों में समझाओं कैसे चाहत की गहराई तेरे साथ न होंगी बन कि मैं तेरी पर चाई देते हैं आज तुमें ले बाहों के साहारे क्या होगा जो नजर लगा दें सारी ये नजारे सोचो ना तरा ये सोचो ना सोचो ना सनम कुछ बोलो ना आखे ना मिलती तो फिर ये दिल कैसे मिलते अगर न मिलते दिल को बोलो हम कैसे मिलते अगर दिल को ना तो पर ना तो ना तुम ने पर पेटी से आपके कानों मैं बिलकुल ठीक सुना है मैं वाकिही सीमा से शादी करनाशा चाहता है यह हमारे mr. १ॉ बहुत बड़े घर से रिष्टा है हमारी बेटी के लिए बहुत नेक और शहीं लड़का यही लड़का जिस ने हमारी बेटी की जिद्धी बचाई थी तुमने इस बारे में कभी सोचा है कि सीमा को कभी इस राज का पता चल गया कि तुम रोहित नहीं अमर हो तो आप देफी कर रहे हैं अंकल मैं उसका सारी हकिकत बता दूआ राज चाहे पती का हो या पत्मी का अगर उसे दुनों के बीच खोल दिया जाए तो बड़कपन होता है और छुपाया जाए तो धुका होता है वाज सही कातुनी इन्सान भले अपनी जान दे दे मगर किसी को धुका न दे आज मैं हमारी शादी की बात करने तुम्हारा डैडी के पास गया था रुहित हम तो बर्सोपहले अपनी दिलों को जोड चुके हैं तो मुझ इपनी पत्नी और में तुम्हे अपना पती मान चुकी हूं वीमा मैं तुमसे एक सीरिष बात कहना चाहता हूँ क्या बात है, रोहित? कोई परिशानी है? अगर मैं तुमसे यह कहूँ कि मैं रोहित नहीं हूँ तो क्यों मजाक कर रहा हूँ? यह मजाक नहीं है, सीमा देखो, हम दोनों शादी के काटूट बंधन में बनने जा रहे है इसलिए मैं समझता हूँ कि यही बहतर होगा कि मैं अपने जिंदगी के हकिकत को तुम्हारे सामने एक शफाफ शीशे की तरह रखतूँ मैं अमर हूँ, रोहित का हमशकल रोहित की मौत ने तुम्हें जिंदा लाज बना दिया था, सीमा जब तुम्हारे पिताजी की नजर मुझे पड़ी तो तुम्हें नई जिंदगी देने के लिए उन्होंने मुझे रोहित बने पर मजबूर कर दिया और जब तुम मेरी जिंदगी में आई तो महबत के लिए इतनी इमानदारी, सच्चाई और नेकी देखकर मैं खुद तुमसे प्यार करने लगा हूँ और आज बात यहां तक आ गई है कि मैं तुमसे शादी करने चाहता हूँ मैं जानता हूँ सिमा के रोहित तुमसे बहुत प्यार करता हूँ लेकि मैं भी रोहित से कम प्यार नहीं करता हूँ तुमसे तुम मानो अमर, रोहतिवार में सब कुछ जाने के बाद भी, तुमने मुझे अपने दिल में जगह दी इंसान को हमेशा खुली किताब की तरह जीना चीए सीमा, इसलिए आज तुम्हें अपनी जिंदगी का बहुत बना राज बताने जा रहा हूँ रसल, बहुत दिनों से मैं अपने दिल अपनी आत्मा पर एक बोज लिए भटक रहा हूँ हाँ सीमा, बोज, आज से कुछ दिनों पहले अगवारों में खबर आई थी कि मेरे चाजा ने अपनी आपको गोली मार कर आत्मत्या कर ले मगर आज तक कोई इस राज को जान नहीं पाया कि वो आत्मत्या नहीं थी, बलके कतल था और वो कतल, वो कतल मेरे हाथों से हुआ था सीमा क्या, तुम्हारे हाथों खून? हाला थी कुछ ऐसे थे सीमा, मेरी जगा घर फरिश्टा भी होता तो वो भी यही करता मेरे घर में मेरे इलावा मेरी मौसी और मेरे चाचा रहते थे, मेरे आराथ होने के बावजुद मेरी मौसीर मुझे कभी माबाब के कमी महसूस नहीं होने दी और एक दिन शाम को जपने आफिस से घर लोटा, तो मैंने देखा येवो अचंप एथे तोने हम अपना धर में, जायादे अचंप एपने मेरी मेरी मॉसी बहूस ед Одन website पोपने कर देखाने मॉसीर ौरी मॉसीर ौरी मॉसीर ौरी वर मॉसीर ौर ब Pharise ओयाद 내, चंपायद ओने पुर वोट Quenne Caroline पालने, अंब आदो ने तुने! अभी बता हम धर अजय को खोश्मा योर उल्वार फीके उस्टाप! का गदादी! का गदादी! का गदादी! का गदादी, का गदादी! का गदादी! जाटाजी, जाटाजी जाटाजी यहाँ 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 क्या हो गया? मौसी, मैं तुरी वालोरी शिर्णा दे यह गोली कैसे चल गई? मैंने जान बुट के खूर तो किया नहीं, मौसी अब हम क्या करें, मौसी? मौसी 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 आर्ला, यह रिवाल्वर मुचे दे रहे मैं पॉलिस साफसाफ कहे दूंगी कि तरहจाजी चाचाजी, मेरी इझ्द लोगना चाहते थे अपने इझद पारशने में मुझसे खूर उगया, में कहे दूंगी नहीं ensuring कून तो मा क्या है तूम इंदा बहुंत है आपने सरे ले भीने में रáticas जिंस्द कि अपनीत पयार तो मेरी में बनाय नोगे मैं अपने आपको गोली मार दूगी तुम अपने आपको गोली क्यों मारोगी तुम्हारे सिवा मेरा इस दुनिया में है इक हो समझ मिन आता क्या करे कहा जाए किस से मदद मांगे अमर तू किसी की भी हेंड्राइटिक बहुत अच्छी कॉपी कर सकता है न तु फेर चाचाची के हेंड्राइटिक में ख़ची कि मैं समझ गया, मैं समझ गया मौसी अब मैं मां तु आपश जा ताकि किसी को भी तेरे उपर शक नहों मैं पुलिस को फून करती हूँ, जाने चल दी और इस तरह हम लोगों ने मिलकर इस कतल को खुदकशी का नाम दे दिया मेरे और मेरे मौसी के लावा तीसरी सिर्फ तुम हो, जिस पर यह राज खुला है अब तुम ही बताओ, सिमा, मेरी जगा अगर तुम होती तो तुम क्या करती सिमा चुप क्यों हूँ तुम्हे नफरत हो गई मस्से सिमा सिमा मैं इस्पेक्टर सीमा बोल रही हूँ हमारा मिशन काम्याप हो गया है अमर ने अपना जुर्म कुबूल कर लिया है यह सब क्या हो रहा है बिटा पहले तेरे हाथों चाचा जी का खुन पिर यह सलाखे यह मुझब नसीब और मनूस औरत का साया है अरे नहीं नहीं मौसी तुम अपने आपको क्यों कोश रही हो यह जो कुछ भी हुआ है मेरे जुर्म के बड़े से थोड़ी हुआ है यह मेरे सच बूलने के बड़े से हुआ है देल का अच्छा हुना दिमाग वाले फाइडा उठा गए तुने मेरी खातिर अपनी सबान बंद रखी लेकिन मैं चुप नहीं रहूँगी मैं दुनिया से चिला चिला कर कहूँगी के मेरी खातिर रहुए मगर इतनी ताकत नहीं के मैं कि तुमसे पूछी जाने वाले वकीलों के गंदे और घिनोने सवालों को सुन सकूँ कसम है तुम्हे मेरे सर की तुम इस राज को राजी रखोगी मोशी मैं बाजी तुम्हें कि अगे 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 कि अगे कि वाहरी औरत वाहर क्या रूप पिखाया है तुने मेरे अमर के साथ इतना बड़ा धोका किया मेरे बेटे ने तुझे क्या समझा और तु क्या निकली सर क्या जुकाती है आके मिलाकर बास सुन डायन आप होश में तो है मेरे अमर को सजा दिलवा कर तु जितने चाहे मैडल जीत ले लेकिन इस अबला की बद्दू आ है तुझे कि भगवान करे तेरी गोस्त कभी न बरे तु अलाद को तरसे तब तुझे पता चलेगा पता चलेगा तुझे अलाद का दर्द क्या होता है अलाद का चलेगा बरे तुझे प्रेस वाले यह जानना चाहते हैं कि पुलिस वालों को कैसे शक हुआ यह राम कुमार सक्सेना ने खुदकुशी नहीं की अदल से दो दिन पहले मेरी राम कुमार सक्सेना से मुलाकात हुई अच्छा खास आग में लगा है एक पल भी एहसास नहीं हुआ कि यह आदमी जिन्दगी से यह पीमारी से तांगा कर कभी खुदकुशी कर सकता है हाँ जरा था हाँ जरा था अच्छालक उसकी खुदकुशी की खबर सुनने के बाद शक हुआ और हमने उसके खदल की तेखिशा शुरू करनी है कैसे हमने एक मन गणत प्रेम कानी बनाई जिसका हीरो रोहित नाम का एक करेक्टर था जो सीमा से प्यार करता था और रोहित की मौत की खबर सुनने के बाद सीमा को सब्मा पोंचा और वो कूमा में चली गई अब यह जो सीमा कर रोल है वो मेरी बेटी इस्पक्टर सीमा ने किया और मैंने एक भीकारी खरीम मजबूर बाप कर रोल किया आपने डॉक्टर कर रोल किया आप खड़क सिंग बने थे, आपने मेजर करोल किया, यह पिसनस गायकवाड बनी थी, और अनुवर जो मरेवे रोहिद का दोस्त था, अमर सकसेना ने इस कहनी को सच मान लिया, और वो सीमा को नई जिन्दगी देने के लिए रोहिद बनने को तयार हो दिया, लेकिन उस खत का क्या हुआ, जो खुद राम कुमार सकसेना ने खुदकेशी से पहले लिखा था, वो खत ही था जिसकी बदारत, अमरी चान में शुरू हुई, और मेरा शक यकीन में उस वत मतला, जब अमर से सीमा ने अपने ही क्रेड़िट कार पर अपनी सिंगनेचर की नकल करवाई, जो इनसान बिना प्रैक्टिस किये किसी की सिंगनेचर की खुब और अकल कर सकता है, वो अपने चाचा की जादाद हासिल करने के लिए क्या कुछ नहीं कर सकता है? सेर, इस केस में एहम भूम का निवाने वाली, विस सीमा का इस कॉनफरेंस में ना आने का कारण क्या है? तो क्या खलत हुआ? मैं आप से पूछती हूँ, अगर आप अमर की जगह होते हैं, और मेरी इस्त पर बराती हैं, तो जजबात में आकर आप क्या करते हैं? मज़ा के पुलीज को सब कुछ सच सच बता देता, अपने जुन का इतराफ करता, मंगरा मर ने फरेब किया, धोका किया, उसने एक मरेव इंसान की लिखाई की नकल की, उसके मर्डर को खुदकुछी थाबित किया, और कानून को धोका देकर समाज में इस्टार इंसान मन के एक तरकीब है, जिससे मैं अमर को कम असकम फांसी की सजा से तो बचा ही सकता हूँ, कौन सी तरकीब वकिर साब, मुझे ऐसे सबूत और ऐसे गवाह कठे करने होंगे, जो ये साबित कर सकें, कि अमर के दमागी हाला ठीक नहीं है, और कतल करते वक्त, वो अपने होश और हव जिल्दोस की एक चाल है, जिसके तहट इन्होंने इसे पागल करार देकर अदालत में ख़डा कर दिया है, और हमर से कुछ सवाल पूछने की इजाज़त चाहता हूँ, इजाज़त है, हाँ तो हमर, हाँ तो वकिल साब, ये बताओ, तुमने अपने चाचा का कतल क्यों किया ऐसी बात करते हैं, छाचा अर भतिजा का इसा होता है, जैसे अंडर्वेर नार्गा, फॊच्छछी पागल किया अंकल पूछी होग। पाती है, नार्गा भाती कोटी तो हमर स्ले रिसे प् message होता है, जैसे अंडर्वेर नार्गा justी लिए फूट एक साथ डूबी घूले के लिए एक साथ शुकते हैं और दुबारा महले होकर दुबी घुर पर चले आते हैं अंडरवेर और नारा से तुरिया को एक तांगा सबग लेश चाप मैं वकील साहब से पूछता हूँ गया अपने पनी आपने पहनी है और अप्ने आपने ङर मेर तो नाड़ा पेनने का फाइदा क्या है? मैं आपसे पूछता हूँ वकील साहब आप भूल रहे हैं कि आप भी किसी की अंडर वेर हैं और आपका भी कोई नाड़ा है जज साहब आप इस नाड़े को देखिए आपको लगता है कि ये नाड़ा अपने हाथ से अपनी एंडर्वेर का गला घोड़ देगा ये लोग मुझ पर फुजूल के लगा जा रहे हैं जासाब मैं सच कहता हूँ मैं भगवान की किसम कहा के कहता हूँ कि मैंने किसी एंडर्वेर का कतल नहीं किया है ये नाड़ा बेगजूर जासाब ये नाड़ा बेगजूर जासाब आई अबजेक्ट यॉर अणर आप एक घटिया किसम के अंडर्वेर हैं आप नाड़े की जजबात को नहीं समझ तकते हैं वाकिल साफ आई अबजेक्ट यॉर अणर कि अधालत की तोहीन कर रहे हैं बलके एक मासूम इंसान की जिंदगी को तबाही से बचाने के वोशिच हो रही है पागल इंसान के लिए कोड की इज़त क्या और कोड की बेज़त ही क्या है मैं तो आपसे अर्श करता हूँ कि ऐसे मासूम इंसान को मुझरिम कैसे थापित किया अबललल यह जोनर यह दोनों पागल हो गई है मेरा हिसाब से यह दोनों पाइटी को अंडर बेर और नाड़ा पहला कर पागल खाले भेज़ता चाहिए यह दालत तब तक मुल्तवी की जाती है जब तक अमर की दिमागी हाले ठीक नहीं हो जाती और यह दालत अमर को पागल खाने में रखकर उसका एलाज करने का हुक्म देती है अगर यारों की जिद है तो अभी सब कुछ बताता हो मैं कितना खान दानी हो छलक छलक इसकी दिखाता हो मैं आया हूँ जहां से वो बड़ा उंचा गराना है अजी आपाद मुझ से ही तो ये पागल खाना है मैं आया हूँ मैं आया हूँ मैं आया मैं आया हूँ जहां से वो बड़ा उंचा गराना है ये आये हैं जहां से वो बड़ा उंचा गराना है क्षिशन किंट्रोल 2-0-1-0 भाईी ने कुल मिला के 36 बैंक है लूटे, जी जाके पाएं हाथ से, इतने ही ताले तूटे बती जे प्राउंड शुगर का व्यापार करते हैं, मामा हतीनाओं का कारोबार करते हैं मंदिर से मूरतियां चुगराते हैं, मेरे बाकी के रिष्देदार ब्लूपिल में बनाते हैं मुझे भी लोग कहते हैं कि ये कातिल पुरा ना है ये आए है ये आए है ये आए है आईये ना ये आए है जहां से वो बड़ा वो चांगराना है मुसीध आ आप तो जानती हैं कि सकसेना CHSículo का वारिसہ केला आमर ही है खितनी हैरत की बात है कि जिस चाचा का अमर ने अन्होंने मरने से पहले ही सारी जाराद आमर के नाम करती थी इसाराद आमर के नाम हो गई है मैंने उसे आज तक इसी दीन के लिए जिन्दा रखा था लेकिन अब उसका मर जाना बहुत जरूरी है पैसे भी पागलों की जिन्दगी क्या जिन्दगी होती है वो किसी के काम के नहीं होते हैं खासकर ये पागल तो धरती का बोज है बोज बोज उतर जाएगा पैसा फेक, तमाशा देख, अमर नाम का आदमी है, उससे जहीं किना है नहीं सब नहीं, मेरी नकरी का सवाल है मशूर समाज सेवक और केंदर मंत्री, शरी सहतान सिंग हमारी अदालत में हाजिर हो है शैतान मंत्री जी कहँए मेरा पहला सवाल है क्या आप हमेशा अपने साथ यह कर्शी लेकर क्यों घूमते है सारा लफड़ा जगडा जो है वो कुर्सी काई है ना, तो कुर्सी कैसे छोड़ दे, कुर्सी के मामल में हम अपनी पत्नी पे भरोसा नहीं करते हैं, हमारे इलाके में जारे में खटिया कम से लगती है, कुर्सी जादा, कोई धंग का सवाल पूचिए, पागल मैं समझे हैं, हमको यार, मंतरी जी, आप पे आरोप है कि आप गलती से इमानदार बहुत हैं। यह आरोप नहीं है। यह साजिश है हमारे खिलाब। जनता को भड़काने की कोशिस की जा रही है। हमारी इमेज खराब करने का प्रेत्नी किया जा रहा है। आपोडिशन वाले चाहते हैं कि हम इलक्षन में जीत पाएं। इसलिए सब हमको कहते हैं कि यह इमानदार है इमानदार है। और हम जनता से इस साफ साफ कहते हैं कि हमारे जैसा ब्रस्ट और चलूनेता इस देश में पैदा नहीं होगा। तुम का इको बैट गया यार। हमारे पक्स्ति उमीदवार बैट जाए यह हमको पसंद नहीं है। हम थुके ना थुके तुम डबा पकड़े रहो। मंत्री जी हमने तो हमने तक सुना है और आपको खेल कूट का मंतरी बना डिया गया तो आपने खेल कूट की तरक्की के लिए कुछ किया ही नहीं। अईसा कैसा हरा आप आप ? अब आकी को ले लिजीए्र आकी मैं जार्बलहुरा था हमने रिकेचेंज करा आया। 222 तघड़ा तघड़ा लोग यह बड़ाबड़ा ढंड़ा लेकर एक नदा सा गेंद के पीछे पढ़ जाते इन अच्हा लगताका अच्हा लगता है लगता है धून recognizing हां कड़ा दूनिया ना होता है एक गीनद के पढ़े गहलता है और गोल भी जादा होगा और देर दर घंटा खेलते रहता है एक गोल नहीं होता आज तो हम मंत्री महोदय जी को अपने हाथों से दूद पिलाएंगे यह लीजिये मंत्री महोदय जी हम किसी एरे गयरे नठ्थू खेरेंगे हाथ का डूर नहीं पीता हूँ अमर एक मिनिट जुलनी का रंग घरबढ हांमार पिया जुलनी का रंग घरबढ हां हम अमर, TUM यही समझते हो ना कि मैने तुम्हें धोका दिया है मैं तुमसे इतना कहने आयं हूँ कि वो दोका नहीं मेरा फर्स था और उसी फर्स को निपाते, मैं तुमसे सचूच प्यार कने लग गई एक लड़का था, एक लड़की से बहुत प्यार क कीरता एक दिर उसलगी ने लड़के का दिल मंगा, तो मालूम है उस लड़के ने क्या किया ? अपना सीना चीर के दिल निकाल के उस लड़की के हाथ मे रख दिये प्लेवास के लुट के साथ हीरמש पाटा। पाटा। अरी अर्मार को सहूल pensar पाटा। नि अर्मार को सहा कमें जस्तप्रोफ अर्मार लुटाम कश्रें दोटा यह धविया। ऑमर के साथstartर लालारी सिरूदक्व बादिया गवान तरो? मेल एतो मेल मेल प्रेवार निगे नवसको देखने में गेशाता तिकता गेशाता तरो? गवारास नरिवाला चा बुरी, बुरी अके ठिएश्की एक प्रेश तेक गड़ी वाले जए जए तरी नुझझट तुम पंदरा मिनेट पीछे हो चला तू जहा जहा चलेगा मेरा शैडो तास होगा तू जहा मेरा यंगान नेमाई तुम्हारा क्या काम है इसकी भी भी लंबी उसका भी बड़ा नाम है आप लोग तरह बाहर चाहिए मुझे इसकुछ पुछ साच करनी है शुक्रिया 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 बहुत शुक्रिया बड़ी मरबारी मेरे दिंदेगी से खुदर आप जाएए प्लीज हम तुम एक कमरे में बन हो और चावी खो जाए एक आम्र मैं तुमसे कुछ जरूरी बात करने आई हूँ तुमारी जान को खत्रा है आगे भी खत्रा पीचे की खत्रा आमस तुम हआ डालने कुषिश के जारी है चुद्सकी जारी है जो दूसर गास भीका था उसमें यह भी लिलावग था जहर अमर यह तुम्हारे पीछे बहुत गैरी चाल रची जारी जिसका तुम्हें कोई अंदाजा नहीं आखरी लोग कौन हो सकते हैं एक हमदद्ध होने के ना दे मैं तुम्हें इंस्पेक्टर सीमा और हमदर्ध हर मोड पे मिल जाते हैं हमदर्ध हजारों शायद मेरी बस्ती में अदाकार बहुत है मैं तुम्हारी बातों का बुरा नहीं मानूगी क्योंके तुमने तो हमेशा मेरे वफाओं के आस्मा को फर्स के बातनों से ढखा देखा है इस दोर में वफाओं की उम्मीद जिससे की आकर उसी के हाथ का पत्थर लगा मुझा यह रहा मिनी वफाओं का सबूत उस्त वह को हुआ है, एक वहारी लड़की क्लिए अपनी इसत अपनी जान से भी बजाता प्यारी होती है और मने अपनी इशत तुम पर निछावर करती है सिर्फ एक रखाबड करनी के में, झन्याल पनी अप्सर में एक लटकी भी होती है चुट झाल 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 चुट झाल झाल इक नया आसमा आगए दो दिल जहाँ अब हवा भी नहीं फिर मेरे दर्मिया ये जिन्दगी आई कहाँ आई कहाँ ये जिन्दगी आई कहाँ इक नया आसमा आगए दो दिल जहाँ इक नया आसमा आगए दो दिल जहाँ अब हवा भी नहीं फिर मेरे दर्मिया इजन्दगी आई कहाँ इजन्दगी आई कहाँ इजन्दगी आई चाँ कर दो कर दो मैं वही तुम वही फिर भी सब कुछ नया इतला जब ढ़ांग से दिल धरत नी लगा सांसों की आज से दिल पिखल जाएगा यू ना देखो मुझे दम निख जाएगा इस कदर बढ़ गई आज नज़ देखिया अब हाँ भी नहीं फिर मेरे तर्मिया ये जिंदेगी आएगा ये जिंदेगी आएगा इंदेगी आएगा इंदेगे देगी आएगा ये जिल देगा बढ़ से घज दिल देखिया मुझे एगा ये जिल देग व नफ देखिया ये जखिया पुझे शे दोटान गाएगा इंदेगा आएगा घुझे पquisका हरता मन ना कहें भरला होश में आज रहने न दो मुझे को तुम होश में ओई पहरा नहीं अपनी जजबात पर हस्दतों की जुबा बोलती है नजर कह रही है हमें होटों की नर्मिया कह रही है हमें होटों की नर्मिया अब हाँ भी नहीं तेरे मेरे नर्मिया ये जिन्दगी आई कहां ये जिन्दगी आई कहां इक नया आसमा आ गए दो दिल जहां इक नया आसमा आ गए दो दिल जहां अब हवा भी नहीं तेरे मेरे दर मिया ये जिन्दगी आई कहां ये जिन्दगी आई कहां जाई कहां ला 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 लुव्ह। बहुत बहुत शुग्री आई कहां अजिए मांदर दीदाउ्टा Cup इस मेरे रिवहky los. उस पेशेंट को अंदर बेज़ो यह से बाई साथ साथ में बुलाए आपको तुम यहां हस्पिटल में क्यों चले आए मुझे यहां कोई मजबूरी खेश लाई है और तालिस घंटों में मुझे किसी को एक लाख रुप्य देने का है तुम्हारी आयाशियों को पूरा करने के लिए यह कारोबार खोल करने बैठा हूं मैं जो काम मैंने तुमसे करवाया था उसका दाम दे चुका हूं दुबार अपनी मनुष्श शकल लेकर या नहीं आना गेट आओ अन्ना सहाब एक बार फिर सोच लीजे मुझे उन पैसों की बहुत सक्थ जरूरत है एक लाख तुमें तुम मुझे ब्लैक मेल करना चाहते हैं लोग पैसों के लिए क्या कुछ नहीं करतें अगर तुमने अपनी जुबान खोली तो मैं तो फसूंगा ही लेकिन तुम भी नहीं बचोगे रही लाख रूपियों की बार तो अमर के जाइदाद मेरी होने के बाद मैं तुम्हारी बात पर काउर करूंगा लेकिन मेरी जाइदाद में से एक फूटी कौड़ी भी तुम्हें नहीं मिलेगी यह तुम्हारा आखरी फैसला है सुनो लोगो मैं डॉक्टर हूँ अपरेशन के आवजारों के साथ साथ और भी बहुत कुछ है मेरे पास लोगों को तंदुरुस्ती और जिन्दगी की सलामती के मश्वरे देता हूं मैं तुम्हें भी जिन्दगी की सलामती का एक मश्वरा दे रहा हूं अंदा ना ही अकदम रखना और ना ही मुझसे रुपीयों की डिमांड करना तीक है खन्ना साथ बड़ी उमीद लेके तुम्हारे पास आया था लगता है कोई दूसरा दर्वाजा खटना पड़े तुम नहीं दोगे तो कोई और दे देगा यह देश का क्या हाल हो रहा यार त्यारो तरफ माट लगी हुई है हुआ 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 वालत मुझे यह इस मालूम करने का था कि तुम पागल नहीं है पागल पन का नाटक कर रहा है और यह पागल पन का नाटक तुम अपना अंकल का मॉडर का सदा से आसी से बचने के लिए कर ला है लेकिन तुम को यह सुनकर बहुत शाक लगेंगा कि वो मॉडर तुम नहीं किया कोई और किया कौन है वो किस नहीं किया मेरी चाचा का कतला कल रात बारा बजे शोख हतम होने के बाद खाइदास हौल में मैं सारा सुबूत और एविडिंस के साथ तुमारा वेट करेंगा जो तुम्हें हासी के तक्ते से पचा सकता है किस तरह के सब होते हूँ सिवाए रूपयों के तुमारे साथ और कोई नहीं होएगा एंड रिमेंबर वन लैग रूपी वन जीरो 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 वो पोचला कैस मेने आपका कैस पुरा सटड़ी किया है और मुझे लगता है कि यूर आपरेशनाई बीटान अटमोंडे ओके तरह यूश अगैं अमर, तुम, अंकल, अंकल कपराईये मत, अपने आपका भासे के भंदे से बचाने के लिए मुझे पागल बनना पड़ा, मैं पागल खाने से भाग कर आया हूँ आओ, आओ, बैटकर आरम से बात करते हैं अंकल, हम लोगों के लिए एक खुशकबरी है क्या? आज तक मैं समझता था, कि चाचा जी का खुण मेरे हाथों हुआ है मगर आज मुझे एक आदमी मिला, जो चाचा जी के असली कातिल को जानता है कौन है वो असली कातिल? यह उसने नहीं बताया, क्योंकि उसे एक लाख रुपे के जरूरत है रुपे मिलते वो सब कुछ बता देगा अंकल वो जो कुछ भी है, तुम्हें बेवकुप बना रहा है बिल्कुल नहीं अंकल, मुझे उसकी बातों से लगता है कि वो इस मर्डर केस के बारे में बहुत कुछ जानता है अगर मैं उसको पैसे देदूगा, तो सब कुछ बता देगा मैं घर भी गया था, मगर पुलिस ने घर को चारो तरश से खेर रखा अंकल, मह उसे के बाद अगर मेरा कुछ अपना है, तो आप है अगर आप मुझे लाग रुपे देदे तो मेरी जान बुचाने का यहाइसान, मैं मरते दम तक नहीं भूलूगा अंकल, प्लीज प्लीज कहकर मुझे शर्मिन दा मत कर पैसा क्या तुझसे ज्यादा है क्या अरे तुझे बेगुना शाबिद करने के लिए एक लाग तो क्या मैं अपने सारी जायदाद लूटा दूँगा, यह लिए थांकिए लेकिन कहां बुलाया उसने तुझे रात को बारा बज़े के बाद रात को बारा बज़े के बाद एक लाग रुपे के साथ नहीं नहीं बेटे, मुझे तो बड़ा डर लग रहा है, मैं भी आऊंगा तुम्हारे साथ अंकल उसकी पहली और आखरी शर्त ही यही है कि वहाँ पर मेरे साथ कोई और नहीं होना चाहिए आप मेरी परवा मत किजिए मैं देख लूँगा अपना ख्याल रखना बेटे अपना ख्याल रखना बेटे तुम्हारे कहने के मताबिक मैं एक लाख रुपए लेकर आगया हूँ अब मुझे बताओ कि मेरे चाचा जी का असली कातल कौन है मैं बड़ी मुश्किल में हूँ प्लीज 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 आप तरफ देखो तरफ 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 प्लीज अप प्लीज अब बड़ी अबीवी हुआ है वातिक एंक ही होगा याज प्लीज प्लीज तरफ प्लीज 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 झाल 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 कौन? मौसी, मैं हूँ, अमर अमर, तू तू? तुझे यहाँ आते वे किसी ने देखा तो नहीं? नहीं, किसी ने नहीं देखा अमर, कैसा है बेटा तू? च्या होता मौसी, बस जी रहा हूं ऐसे पुलिस की चुंगल से जानवरों की तरह भागा भागा फिर रहा हूं मौसी महुत थक गया हूं मैं, मैं सोना चाहता हूं मौसी सोजा मैं सोना चाहता हूं सोजा चाहता हूं सोजा मैं सोना मैं युलिस थीप हढ़ मैं आर याً मैं बाल बाल तुम मैं तुम यहां अचानक कैसे तुम्हेने मुझे फोन करके बुलाया था मैं तो इसके मरने के बाद तुम्हें फोन करने वाली थी लेकिंग क्या फिर मुझे फोन किसने किया हमने करवाया था वह भी इस्पेक्टर सीमा के हाथ हो मुझे जिन्दा देखकर हारान परेशान हो गई न मौसीड वह हुआ यू कि यहां पर आते ही तुम्हारे रिवालवर से असली घुलिया मैंने बाहर निकाली और नकली घुलिय से इंसान मरता नहीं दरसल क्या है मौसीड इन तस्यूरों को देखने के बावजूद तुम्हारी मकारी पर मुझे यकीन नहीं इसलिए तुम दूनों को इखटा करने के लिए मुझे इने फोन करके यहां बुलाना पड़ा ताके तुम लोगों का कमीना पन मैं अपनी आखों से लेकिन फोड़ोग्राफ और लोगों के इस खतें जो के उसने मिला को लिखा था सारी हकीकत बयान कर दी के कत्ल की रात क्या हुआ था कर सकतित अझां करें कर्ण ooh यह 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 चोड़िये न न जस ब़िए टरखती प्लीज यह यह यहां चोड़िये न प्लीज दिभी क्या है इस कर दो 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 कि अगर उस दोड़ा से हिसेदार मैं यह वन जाओ तो क्या वुरा है कि अगर आप लोगों को फोटोग्राफ लेने के लिए वो कमीन आप लोगों का भी बाप निकला उसने आप लोगों करने के लिए वो फोटोग्राफ भी लें अगर नहीं जाने के बाद जब मैंने अपने आपको कानून के हवाले करने के कोशिच की तो तुमने मुझसे कहा के नहीं मेरे बेटे मेरे लाल मेरे पीले तो ऐसा मत कर तो अपने आपको कानून के हवाले मत कर तो कौपी बहुत अची कर था ना तु लिक तु लिक मुझे इसलिए कि तुम्हों दोनों चाहते थे कि मैं ना मरू उस वक्त तक जब तक कि जाइदाद मेरे नाम नहीं हो जाती अरे रामा वाट ड्रामा जब इंस्पेक्टर सीमा को मैंने अस्ट्रियट बता दी और मैं जेल के पीछे चला गया तब भी तुम लोगोंने नहीं चाहा कि म मैंने नाम हुई तो मेरे प्यारेश से अंकल ने पागल खाने में मुझे जहर देकर मार देने के कोशिश की मुझे मार देने के बाद तुम इस जाहदात की इकलोती माल्किन बनना चाहती थी और जिंदहीं भर इस खन्ना के साथ याशी करना चाहती थी मागर अफसोस लोगों के इस खत्ने और इन फोटोग्राफ ने तुम लोगों की सारी उम्मीदों पर पानी फिर दी So my dear young couple उर्फ लेला और मजनू तुम लोगों के हनीमून के लिए ये हवेली नहीं बलके जेल की चार दिवारी है वो भी अगर फासी नहीं हुई तो अच्छे चलता हूँ एसी पीछ अंदर बेड़ी मेरा इंतजार कर रहे होंगे अंकल का देख ले आंटी का भी देखा ले अरे मा उसी का भी देख ली जगातिया मैं कोई नहीं अपना हा कोई नहीं अपना हा इस हरामजादे को रोको खना इससे पुलिस तक नहीं पहुंचना चाहिए जाले इतने भतपटी वाले मावसी को मिलने का वादे थे मिकलो छोटे सरकार वरना लटक जाओगे अब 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 कॉच मिलने तक्ता से क nellौ 9 आपिवादे 1 c को जआ इनकार पुलिसिस मिलने खरोफादे 2 ऐmost कारे बपना हा इसे अनकारे 3 प्र pada ट 1000 और अ उब हुआएए और लग गुड़ वो युड़ सब इब पर लगाग फंड़ ऑफ़ी इननननन दिन्ज एफ़ी दिनल्री ऑफ हना दो是什麼 मैं ऐसे ऊउर के भोन दो फब घब अब बैटे, इन दो पईयों की गाड़ी पर जाते जाते ठक जाओगे, इसलिए ये लो, मेरी गाड़ी की चावी, और फोटोग्राफ्स, एसीप को दे कर आना, और वापस आने के बाद, अपनी महभूबा की लाश को ले कर जाना, तुम्हारी मदद करने निकले थी, हमने अबर, तुम मेरी पर्मा बत करो, तुम चले जाओ, ठीके ठीके, जाता हूँ, अरे काम करो न, अपनी चूड़िया देजो न, मुझे पहनना के लिए, हाँ, एकार बार मदद क्या कर दी तुमने मेरी, तुम अपने आपको शासी की राद नहीं समझने लगी, एक मेंड़ अर्टों के गाम शोवा देथे, और मर्दों के अर्दों के येलो, अज़ देखो मैंने काना या निर्क्यों का काम नहीं है, जल्चा का पलिस्तों बलाजाओ काम! जय! जयाँ! जयाँ! तुमने! जयाँ! हाँ! चाँ! चाँ! अब पादी! वह, थे रिवाट, मेरे वह, प्रतुन के यह बगलोन को नमस्कार में दून का नाच रहा है श्तल सक्वार का इन को अरेश करना हमरा दीकार्टमेंट है और तुम्रा दीकार्टमेंट वाए वाँ जा के नाचो झाली बेलाद बधरंगली पीजाने हो सोता है आप अम रहे ए प्ते हमादा के रहे हो रहा हो रहे हट हट वे हो बे इतना में नी समझता ये रहासल थी तेक में दूगे साचुब्में तो मकछे उधार देए आई जो बदले में और बदले में यूपी बिहार लेले बदले में यूपी बिहार लेले